ओम श्री गुरु सच्चिदानंद साईनाथ महाराज की जय। अध्याय 22 को प्रारंभ करते हैं। बाबा की लीलाओं का कोई अंत नहीं है। अब हम उनकी लीलाओं में से एक लीला का यहाँ दर्शन करेंगे। श्री बाला साहेब मिरीकर जो सरकार काका साहेब सुपुत्र तथा कोपर गाँव के मामलतर थे, एक बार दौरे पर चितली जा रहे थे। तभी मार्ग में वे Sai Baba के दर्शनार्थ शिरडी पधारे। उन्होंने मस्जिद में जाकर बाबा की चरण वंदना की, सदैव की भांति स्वास्थ्य तथा अन्य विषयों पर चर्चा की। बाबा ने उन्हें चेतावनी देकर कहा, जहाँ तुम बैठे हो वहीं द्वारका माई है। जो उसकी गोद में बैठता है वह अपने बच्चे के समस्त दुखों और कठिनाइयों को दूर कर देती है। ये मस्जिद माई परम दयालु है। सरल हृदय भक्तों को तो वह माँ है और संकटों में उनकी रक्षा अवश्य करेगी। जो उसकी गोद में एक बार बैठता है उसके समस्त कष्ट दूर हो जाते हैं। जो उसकी छत्र छाया में विश्राम करता है उसे आनंद व सुख की प्राप्ति होती है। बाबा ने उन्हें उदी देकर अपना वरद हस्त उनके मस्तक पर रखा और आशीर्वाद दिया। जब श्री बाला साहेब जाने लगे तो बाबा बोले, क्या तुम लंबे बाबा अर्थात सर्प से परिचित हो? और अपनी बाई मुट्ठी बंद कर उन्होंने दाहिने हाथ की कोहनी के पास ने जाकर दाहिने हाथ को सांप के सदृश हिलाकर बोले, वह अति भयंकर है, परंतु द्वारका माई के लालों का वह क्या कर सकता है? जब स्वयं द्वारका माई उनकी रक्षा करने वाली है तो सर्प की सामर्थ्य ही क्या है? वहाँ उपस्थित लोग इसका अर्थ तथा मिरीकर को इस प्रकार चेतावनी देने का कारण जानना चाहते थे, परंतु पूछने का साहस किसी को ना था। बाबा ने श्यामा को बुलाया और बाला साहेब के साथ जाकर चितली यात्रा का आनंद लेने की आज्ञा दी। तब श्यामा ने जाकर बाबा का आदेश बाला साहेब को सुनाया। वह बोले, मार्ग में असुविधाएँ बहुत हैं, अतः आपको व्यर्थ ही कष्ट उठाना उचित नहीं है। बाला साहेब ने जो कुछ कहा वह श्यामा ने बाबा को बताया। बाबा बोले, अच्छा ठीक है ना, जाओ। सदैव उचित अर्थ ग्रहण कर श्रेष्ठ कार्य ही करना चाहिए। जो कुछ होने वाला है सो तो होकर ही रहेगा। बाला साहेब ने पुनः विचार कर श्यामा को अपने साथ चलने के लिए कहा। तब श्यामा पुनः बाबा की आज्ञा प्राप्त कर बाला साहेब के साथ तांगे में रवाना हुए। वह नौ बजे चितली पहुंचे और मारुति मंदिर में जाकर ठहरे। ऑफिस के कर्मचारी गण अभी नहीं आए थे, इस प्रकार इस कारण वह यहाँ वहाँ की चर्चाएं करने लगे। बाला साहेब दैनिक पत्र पढ़ते हुए चटाई पर शांतिपूर्वक बैठे। उनकी धोती के ऊपरी सिरे कमर पर पड़ा हुआ था। उस उसी के एक भाग पर एक सर्प बैठा हुआ था। किसी का भी ध्यान उधर ना था। वह सीसी सी करता हुआ आगे रेंगने लगा। ये आवाज़ सुनकर चपरासी दौड़ा और लालटेन ले आया। सर्प को देखकर वह सांप सांप कहकर उच्च स्वर में चिल्लाने लगा। तब बाला साहेब अति भयभीत होकर कांपने लगे। श्यामा को भी आश्चर्य हुआ। तब वह तथा अन्य व्यक्ति वहाँ से धीरे से हटे और अपने हाथ में लाठियाँ ले ली। सर्प धीरे धीरे कमर से नीचे उतर आया। तब लोगों ने उसका तत्काल ही प्राणांत कर दिया। जिस संकट की बाबा ने भविष्यवाणी की थी वह टल गया और साईं चरणों में बाला साहेब का प्रेम दृढ़ हो गया। बापू साहेब बूटी। एक दिन महान ज्योतिषी श्री नाना साहेब डेंगले ने बापू साहेब बूटी, जो कि उस समय शिरडी में ही थे, कहा कि आज का दिन तुम्हारे लिए अत्यंत शुभ अशुभ है और तुम्हारे जीवन को संकटप्रद है। यह सुनकर बापू साहेब बड़े अधीर हो गए। जब सदैव की भांति बाबा के दर्शन करने गए तो वह बोले कि ये नाना क्या कहते हैं, वे तुम्हारी मृत्यु की भविष्यवाणी कर रहे हैं, परंतु तुम्हें भयभीत होने की किंचित मात्र भी आवश्यकता नहीं है। इनमें दृढ़तापूर्वक कह दो कि अच्छा देखिए काल मेरा किस तरह अपहरण करता है। जब संध्या समय बापू अपने शौच गृह में गए तो उन्हें वहाँ एक सर्प दिखाई दिया। उसके नौकर ने सर्प को देख लिया और उसे मारने को एक पत्थर उठाया। बापू साहेब ने एक लंबी लकड़ी मंगवाई, परंतु लकड़ी आने से पूर्व ही वह सांप दूरी पर रेंगता हुआ दिखलाई दिया और परंतु तुरंत ही दृष्टि से ओझल हो गया। बापू साहेब को बाबा के अभयपूर्ण वचनों का स्मरण हुआ और बड़ा ही संतोष हुआ। अमीर शक्कर। अमीर शक्कर गाँव के निवासी थे जो कोपर गाँव तालुके में है। वह जाति का कसाई था और बांद्रा में दलाली का धंधा किया करता था। वह प्रसिद्ध व्यक्तियों में से एक था। एक बार गठिया रोग से अधिक कष्ट पा रहा था। जब उसे खुदा की स्मृति आई तब काम धंधा छोड़कर वह शिरडी आया और बागा बाबा से रोग निवृत्ति से प्रार्थना करने लगा। तब बाबा उसे चावड़ी में रहने की आज्ञा दी। चावड़ी उस समय एक अस्वास्थ्यकारक स्थान होने के कारण इस प्रकार के रोगियों के लिए सर्वथा अयोग्य थी। गाँव का अन्य कोई ऐसा स्थान उनके लिए बेहतर होता, परंतु बाबा के शब्दों को निर्णयात्मक तथा मुख्य औषधि स्वरूप थे। बाबा ने उसे मस्जिद में ना आने दिया और चावड़ी में ही रहने की आज्ञा दी। वहाँ उसे बहुत लाभ हुआ। बाबा प्रातः और साय चावड़ी से निकलते थे तथा एक दिन के अंतर से जुलूस के साथ वहाँ आते थे और वहीं विश्राम किया करते थे। इसलिए अमीर को बाबा का सानिध्य सरलतापूर्वक प्राप्त हो जाया करता था। अमीर वहाँ पूरे नौ मास रहा। जब किसी अन्य कारणवश उसका मन उस स्थान से ऊब गया तब वह रात्रि में चोरी से उस स्थान को छोड़कर कोपर गाँव की धर्मशाला में जाकर ठहरा। वहाँ पहुंचकर उसने वहाँ एक फकीर को मरते हुए देखा जो पानी मांग रहा था। अमीर ने उसे पानी दिया, जिसे पीते ही उसका देहांत हो गया। अब अमीर की कर्तव्य विमूढ़ हो गया। उसे विचार आया कि अधिकारियों को इसकी सूचना दे दूं तो मैं ही मृत्यु के लिए उत्तरदायी ठहराया जाऊँगा और प्रथम सूचना पहुँचाने के नाते मुझे अवश्य इस विषय की अधिक जानकारी होगी। सबसे प्रथम मैं ही पकड़ा जाऊँगा। तब बिना आज्ञा शिरडी छोड़ने की उतावली उसे बड़ा पश्चाताप हुआ। उसने बाबा से मन ही मन प्रार्थना की और शिरडी लौटने का निश्चय कर उसे रात्रि बाबा का नाम लेते हुए पौ फटने से पूर्व ही शिरडी वापस पहुंचकर चिंता मुक्त हो गया। फिर वह चावड़ी में बाबा की इच्छा और आज्ञा अनुसार ही रहने लगा और शीघ्र ही रोग मुक्त हो गया। एक समय ऐसा हुआ कि अर्धरात्रि में बाबा ने ज़ोर से पुकारा, ओ अब्दुल, कोई दुष्ट प्राणी मेरे बिस्तर पर चढ़ रहा है। अब्दुल ने लालटेन लेकर बाबा का बिस्तर देखा, परंतु वहाँ कुछ नहीं था। बाबा ने ध्यान पूर्वक सारे स्थान का निरीक्षण करने को कहा और वहाँ अपना सटका भी ज़मीन पर पटकने लगे। बाबा की यह लीला देखकर अमीर ने सोचा कि हो सकता है बाबा को किसी सांप के आने की आशंका हुई हो। दीर्घकाल तक बाबा की संगति में रहने के कारण आमिर को उनके शब्दों और कार्यों का अर्थ समझ में आ गया था। उन्होंने अपने बिस्तर के पास कुछ रेंगता हुआ देखा। तब उन्होंने अब्दुल से बत्ती मंगवाई और एक सांप को कुंडली मारे वहाँ देखा था, जो अपना फन हिला रहा था। फिर वह सांप तुरंत ही मार डाला गया। इस प्रकार बाबा के सामायिक सूचना देकर आमिर के प्राणों की रक्षा हुई। हेमाडपंत बिच्छू और सांप। बाबा की आज्ञा अनुसार काका साहेब की दीक्षित श्री एकनाथ महाराज के दो ग्रंथों भागवत और भावार्थ रामायण का नित्य पारायण किया करते थे। एक समय जब रामायण का पाठ हो रहा था, तब श्री हेमाडपंत भी श्रोताओं में सम्मिलित थे। अपनी माँ के आदेश आदेश अनुसार किसी प्रकार हनुमान ने श्री राम की महानता की परीक्षा ली। यह प्रसंग चल रहा था। सब श्रोता जन मन मुग्ध हो रहे थे। हेमाड भी वहीं स्थित थे। पता नहीं कहाँ से एक बड़ा बिच्छू उनके ऊपर आ गया और उनके दाहिने कंधे पर बैठ गया, जिसका उनको कोई भान न हुआ था। ईश्वर और श्रोताओं की रक्षा स्वयं करनी पड़ती है। अचानक ही उनकी दृष्टि कंधे पर पड़ी। उन्होंने उस बिच्छू को देखकर कहा, वह मृत प्राय सा प्रतीत हो रहा था, मानो वह भी कथा के आनंद में तल्लीन हो। हरी इच्छा जानकर उन्होंने श्रोताओं में बिना विघ्न डाले उसे अपनी धोती के दोनों सिरों में मिलाकर उसमें लपेट लिया और दूर ले जाकर बगीचे में छोड़ दिया। एक अन्य अवसर पर संध्या समय काका साहेब वाड़े में ऊपरी खंड में बैठे हुए थे। तभी एक सांप खिड़की की चौखट के एक छिद्र में से भीतर घुस गया और कुंडली मारकर बैठ गया। बत्ती लाने पर पहले तो वह थोड़ा चमका और फिर वहीं से चुपचाप बैठा रहा और अपना फन हिलाने लगा। बहुत से लोग छड़ी डंडा लेकर दौड़े, परंतु वहाँ एक ऐसे सुरक्षित स्थान पर बैठा जहाँ उस पर किसी का प्रहार का कोई असर न पड़ता था। लोगों का शोर सुनकर वह शीघ्र ही उस छिद्र में से अदृश्य हो गया। तब कहीं सब लोगों की जान में जान आई। एक भक्त मुक्ताराम कहने लगे कि चलो अच्छा ही हुआ जो एक जीव बेचारा बच गया। श्री हेमाडपंत ने उनकी अवहेलना कर सांप को मारना ही उचित है। इस कारण इस विषय पर वाद विवाद होने लगा। एक का मत था कि सांप तथा उसके सदृश जंतुओं को मार डालना ही उचित है, किंतु दूसरे का इसका विपरीत मत था। रात्रि हो जाने के कारण किसी निष्कर्ष पर पहुँचे बिना ही उन्हें विवाद स्थगित करना पड़ा। दूसरे दिन यह प्रश्न बाबा के समक्ष लाया गया। तब बाबा निर्णयात्मक वचन बोले कि सब जीवों और समस्त प्राणियों में ईश्वर निवास है, चाहे वो सांप हो या बिच्छू, वह ही इस विश्व के नियंत्रण करता है। सब प्राणी सांप, बिच्छू इत्यादि उनकी आज्ञा का ही पालन किया करते हैं। उनकी इच्छा के बिना कोई भी दूसरों को हानि नहीं पहुंचा सकता। समस्त विश्व उनके अधीन है तथा स्वतंत्र कोई भी नहीं है। इसलिए हमें सब प्राणियों से दया और स्नेह करना चाहिए। वैमनस्य या संहार करना छोड़कर शांत चित्त से जीवन व्यतीत करना चाहिए। ईश्वर सबका ही रक्षक है। ओम श्री गुरु सच्चिदानंद साईनाथ महाराज की जय।